नमस्कार किसान साथियों, मेरा नाम है रघुराज सिंह राठौड़ और bhoomiputra के इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के समय पर सब्जी की खेती दिन पे दिन सालों साल इतनी महंगी होती जा रही है कि किसान को आज मुनाफा काफ़ी कम होते जा रहा है और लागत काफ़ी होती ज़्यादा लगती जा रही है। दोस्तों, अभी हाल ही में किसान जो खेती कर रहे हैं उसमें मल्चिंग का काफ़ी उपयोग है, ड्रिप का काफ़ी उपयोग है, इतने ऐसे ऐसे फर्टिलाइज़र हैं, ऐसे ऐसे इंसेक्टिसाइड है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो उस खेती में इस्तेमाल होती है सब्जियों की, वो चीज़ें काफ़ी महंगी होती जा रही है। तो दोस्तों, अगर हमारी लागत ज़्यादा लग जाएगी तो स्वाभाविक सी बात है कि मुनाफा काफ़ी कम आएगा। दोस्तों, छोटी छोटी चीज़ें जो होती है वो एक समय पर आकर थोड़ा सा बड़ा रूप ले लेती है और काफ़ी ज़्यादा आपको प्लॉट के प्लॉट आपके पूरे ख़त्म हो जाते हैं। दोस्तों, आज हम करेले के बीज की बात करते हैं। करेले के मैं जो टॉप थ्री सीड्स आज आप तक लेकर आया हूँ। दोस्तों, जो हम बीज की बात करते हैं उनमें जेनेटिकल तौर पे अगर देखें तो कुछ वायरस फ्री बीज आने लग गए मार्केट में, हाइब्रिड सीड्स आते हैं जिनके ऊपर काफ़ी रिसर्च करके उनको बनाया जाता है। तो दोस्तों, मैं तीन तरीके के करेले के जो सीड लेकर आया हूँ उनमें powdery mildew, downy mildew, leaf curl, leaf miner, ऐसी बहुत सारी जो बीमारियां होती है सब्जियों की खेती में होती है और अधिकतर karele ki fasal में भी ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। तो दोस्तों, उस चीज़ के निवारण के लिए हम ये तो नहीं कह सकते कि आप पूरे पूरे बीज के ऊपर आधारित हो जाइए और आप वो बीज लगा दीजिए और आप उसके लिए कोई भी रोकथाम के उपाय ना करें। दोस्तों, सब्जियों में मेनली आपको इंसेक्ट का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि इंसेक्ट से ही ज़्यादा बीमारियां सब्जियों में आती है। उसके बाद उत्पादन के लिए आपको काफ़ी बेसल डोज से लगाकर जितने भी फर्टिलाइज़र आप इस्तेमाल करते हैं उन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। दोस्तों, मैं टॉप थ्री सीड्स जो लेकर आया हूँ उसमें सबसे पहला राजश्री हाईवेज का नूर जीरो छब्बीस के नाम से आता है, उसकी फोटो मैं स्क्रीन पर लगा रहा हूँ, आप देख लीजिए। लगभग मार्केट में पाँच सौ रुपये के अप्रोक्स आपको मिल जाता है पचास ग्राम का पैक। अगर हम एकड़ की बात करेंगे तो लगभग तीन सौ से साढ़े तीन सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज करेले का लगता है। और करेले में आपको बीज लगाते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि या तो आप करेले के बीज को चौबीस घंटे के लिए आप गला कर रख दीजिए, भिगो दीजिए, या फिर आपको गीले कपड़े में उनको भिगो के रखना है, ताकि जो अंकुरण है करेले का जो ऊपर का कवच होता है वो काफ़ी टाइट होता है, काफ़ी कड़क होता है, इसलिए उसमें अंकुरण में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। अगर आपकी चौबीस घंटे की प्रोसेस से अगर दो दिन का भी आपको बेनिफिट होता है फसल लेने में, तो दो दिन में रेट कम ज़्यादा का थोड़ा सा वो होता है, तो आप वो एक उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, दूसरे नंबर पर हम जो सीड की बात करते हो काफ़ी अच्छा है, किसानों के बीच में प्रचलित है। यूएस एग्रो सीड आठ सौ दस के नाम से आता है, करेले का बहुत अच्छा सीड है, यहाँ पे स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, इस पैकिंग में आता है। पचास ग्राम की पैकिंग जो आती है इसकी भी लगभग पाँच सौ से पाँच सौ दस बीस रुपये में आपको पड़ जाती है मार्केट में। जगह स्थान पर थोड़े से आपका अलग स्टेट वाइज थोड़े रेट कम ज़्यादा हो सकते हैं। दोस्तों, एक चीज़ और मैं बताऊंगा यहाँ पर छोटी सी कि अगर कोई भी सब्जी रहती है, अपन मार्केट में परचेस करने जाते हैं एज ए कस्टमर, अगर हम देखें तो हम करेले खरीदने गए अब कहीं पर किसी दुकान से हम करेला परचेस कर रहे हैं तो वहाँ पर करेले की अगर साइज़ बड़ी होगी तो हम थोड़ा सा लेने में अचरज करेंगे। उसके दो कारण होते हैं, कटिंग, टेस्ट। स्वाभाविक सी बात है, अगर हम सब्जी लगा रहे हैं तो सीधी सी बात है वो खाने में इस्तेमाल होगी, और खाने में इस्तेमाल तभी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा उसका दाम तभी मिल पाएगा जब वो चीज़ इतनी व्यवस्थित हो। तो दोस्तों एक और सीड है, तो दोस्तों अंकुर सीड का एक आता है पराग नाम से वेराइटी आती है, ये भी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो दोस्तों वो जो वेराइटी होती है उसका जो करेले का आकार होता है वो छोटा होता है और वो थोड़ा सा अच्छा होता है खाने में। तो दोस्तों ये तीनों वेराइटी जो है वो लगा के आप काफ़ी बेनिफिट कमा सकते हैं। अगर हम खेती कर रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि हमको काफ़ी बेनिफिट होना चाहिए और उसकी मार्केट में वैल्यू होनी चाहिए। हमारी जो सब्जी है जो हमने पकाई है अगर वो मार्केट में जाए तो उसको सेलिंग, उसका जो बिक्री है वो आसानी से हो जानी चाहिए। तो दोस्तों ये तो तीनों सीड है, इनका मार्केट काफ़ी अच्छा है, इनसे आई हुई उपज का, तो आप इनको लगाकर काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे सजेशन से मैं तीनों वेराइटी आपको सजेस्ट करता हूँ। आपको लगाना तो आप इनमें मनपसंद वेराइटी लगा सकते हैं। अंकुर सीड्स का जो मैंने आपको पराग बताया लगभग तीन सौ तीन सौ बीस रुपये के अप्रोक्सी आपको मिल जाता है पचास ग्राम का पैक, तो काफ़ी सस्ता है ये बीज भी आप लगा सकते हैं। दोस्तों हम खेती किसानी से जुड़ी हुई बातें इस चैनल पर करते हैं, साथ ही हम बीज जो महत्वपूर्ण बीज हैं, अच्छे जो सीड्स होते हैं हाइब्रिड सीड्स, जिनको लगाकर आप काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं, उसके लिए मैंने एक पूरी प्लेलिस्ट तैयार करी है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो पूरी चैनल पर जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं और अपनी खेती में काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।